भारत वर्ष में जन संख्या की दृष्टी से देखा जाए तो बीस करोड की आबादी समेटे उत्तर प्रदेश में स्वास्थि स्विधा एक गंभेर चुनावी है। इस समस्या का उप्चार के निर्ट प्रदेश की राजधानी लखनव को माना जाता है। उत्तर प्रदेश नरकार द्वारा वास्तविक मायनों में समाज के हर वर्ग, हर समुदाय के मरीजों का उप्चार करने के लिए किये गए सबसे बड़े प्रयासों में से एक था डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयूरुविक्यान संस्था वर्ष 2006 में जब लोहिया संस्थान क अस्थापना की गई थी, तब इसका एक मात्र उद्देश उच्छतम गुडवत्ता की स्वास्थि सुविधा प्रदान करना था, पर समय के साथ साथ लोहिया संस्थान ने नजाने कितने ही मुखाम हासिल किये, इस संस्थान को महान विचार की वा मुस्वतित्रता से नानी डॉक्टर राम मनोभर लोहिया को समर्बित किया गया था. समाज में उनकी एक प्रतिस्ठाती विले के पस्चात एक समिन्वे बताते हुए दोनों संस्थान बढ़ते चले हैं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयूर विज्यान संस्थान में अस्थापना वर्स से ही रोगियों को अत्यंत कम दरों पर सूपर इस्पेशियालिटी सुईधाय उपलब्द कराने हैं तू ततिबद रहा है संस्थान में कैंसर है तू सर्जिकल अंकॉलजी, मेडिकल अंकॉलजी, रेडियेशन अंकॉलजी एवं नीदान है तू न्यूक्लियर मेडिसिन विभाग उपलब्द हैं रिदाय रोगों हेतू कार्डियोलजी तथा सीवी टीयस विभाग एवं मस्तिस्क रोगियों हेतू नियूरो सर्जरी एवं नियूरोलजी विभाग आधुनिक सुविधाओं से सुसजित हैं गुरदा रोगों के इलाज हेतू, नेफरोलजी एवं, यूरोलजी विभाग तथा उदर समंधी रोगों हेतू, कैस्ट्रो मेडिसिन एवं, सर्जिकल गैस्ट्रो एंट्रोलजी विभाग सेवाएं दे रहे हैं। बच्चों में पीडियात्रिक सर्जिर्य एवं, पीडियात्रिक विभाग जट्रिल बिमारीओं के इलाज में सक्षम हैं। एंडोक्रैन सर्जिर्य तथा एंडोक्रैन ओलजी विभाग, एंडोक्रैन घृंतीयों के इलाज हेतू, अस्थापित किये गए हैं। The concept of providing super speciality healthcare came to the government in 2004, it was put into writing in 2008 and we started the super speciality blog in 2009. What we started as a 350 bedded super speciality hospital has now increased to almost 1100 beds where we are rendering primary, secondary and tertiary care health services. Under one roof, the aim is to provide all services and all investigations so that the patient does not roam around from one end to the other. We are having the hospitals on three campuses where we have the maternal and child healthcare services being rendered at the RPG hospital with around 200 beds. Then we have the super speciality block with around 400 beds and the general hospital which was merged with this institute which is now the teaching institute for the undergraduates around 450 beds. हडड़ी रोगों है तू और्थोपेडिक्स एवं PMR विभाग सेवाएं प्रदान कर रही है। संस्थान में ICU, critical care एवं बेन क्लिनिक की सुविधाओं का संचालन एनेस्थीसिया विभाग द्वारा किया जाता है। सामान्य चकित्सा है तू जनरल मेडिसिन एवं जनरल सर्जरी की सुविधाएं निक्षुल्क है। इस्त्री एवं प्रसूती रोग विभाग प्रसाओं के साथ साथ इस्त्रियों से जुड़ी अन्य बिमारियों के इलाज में बुर्ड सक्षम है। संस्थान में इमर्जन्सी हे तू इमर्जन्सी मेडिसिन विभाग भी अस्थापित है। ना कान गला रोगियों हे तू इन की तधा नेत्रो रोगियों हे तू अप्थैल्मॉलजी विभाग भी मरीजों की निरंतर सेवा कर रहे है। संस्थान में अत्याथुनिक ब्लड बैंक भी अस्थापित है जिसमें कंपोनेंट सेप्रेशन की सुविधा उपलब्द है। ट्रांस्फ्यूजन मेडिसिन विभाग में अत्याथुनिक प्लाज्मा फेरेसिस मसीन भी अस्थापित है। चाती एवं 6 रोगियों हे तु पल्मोनरी मेडिसिन विभाग अस्थापित है। बिमारियों के निदान हे दू संस्थान में अत्याथुनिक मशीनों से लैस, पैथॉलजी, बायो केमेस्ट्री, माइक्रो बायालजी तथा रेडियोलजी विभाग करीब करीब सभी जाचे करने में शक्षम है। निदानिक सुविधाओं का अंताजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पूरे उत्तर प्रदेश से लखनों में कई संस्थानों से निदान हे दूरोगियों को इस संस्थान में रेफर किया जाता है। डॉक्टर रामनोर लोया इंस्ट्टिटूट और मेडिकल साइंसे एक प्रतिश्थित संस्थान है जिसमें की हम मेडिकल स्टूडेंस के ग्राजवेट, अंडर्ग्राजवेट और पोस्ट्राजवेट कॉर्सेस कंड़क करते हैं। हमें एक रिसर्च सेल की स्थापना जून 2012 में करी गई थी ताकि संस्थान की फैकुल्टी को रिसर्च करने में सोविधा हो। इस रिसर्च सेल 22 हमारे पास क्लिनिकल ट्राइज चल रही हैं और साथ में 44 और कंपीटड प्रोजेक्स हैं और 23 इंट्रमुरल प्रोजेक्स भी हमने अपनी फैकुल्टी को सैंक्शन करे हैं ताकि कि वो रिसर्च में एंकारेज रहे हैं। और हाली में जो कोविट की मिमारी हुई थी उसमें भी हम दोगों ने काफी नाम कमाया हैं। कोई शिकायगार कर किसी कोविट के मरीच से इस संथान के संबत में निखी नहीं है। मृत्युदर भी काफी कमाया है। बहु मंजिला शैक्षडिक भवन में प्रिहत आकार के उच्च तक नीकी से संचालिक वातान गुलित ब्याख्यान कक्षे हैं। प्रयोगात्मक्षिक्षा के लिए उच्च गुडवत्ता के सूप्ध मदर्सी तथा आधुनिक उपकरण भी है। प्रथम बर्स के विद्यार्थियों के लिए विच्चेदन कक्ष भी हैं जहां मानव अंगों का विच्चेदन किया जाता है। शैक्षड भवन में ही वातान भूलित केंद्रियव कुस्तकाले की व्यवस्था की गई है। जहां लगभग 11,000 कुस्तकें उपलब्त है। पढ़ाई के साथ साथ विद्यार्थियों के सरवांगिड दिकास के लिए व्यायाम शाला एवं तृड़ा प्रांगड भी लगद है। विद्यार्थियों के मनवरंजन हिदू प्रति वर्ष सांस्कृतिक कारिक्रम भी आयोजित किये जाते हैं। संस्थान एक ग्रोथ फेज में है और यहां पे बहुत फास्ट ग्रोथ चल रही है। और इसी तरह यहां के पढ़ाई के करिकिलम भी बढ़ाई जा रहे हैं। और हमें उम्मीद है और हमने इस साल अपलाई किया है। कि हम नियूरो सजरी विभाग में भी BDCC कोर्स स्टार्ट करेंगे। अनेस्थीजिया विभाग में और पैथालोजी एवम रेडियो थेरेपी विभाग में अतरिक्त कोर्से स्टार्ट करें जाएंगे। इसके अलावा हमने MD डिग्री के लिए भी Anatomy, Physiology, Pharmacology, Community Medicine, General Medicine, Ops & Gynae and Orthopedics में अपलाई किया है। और हमें उम्मीद है कि MCI तवारा ये सीट इस साल संक्शन हो जाएंगे। The aim is to improve further in the primary and secondary healthcare services so that a large number of underprivileged sections of the society can be taken care of. The 24 to 7 emergency services needs to be cautioned so that we are able to take care of trauma services as well. ये सहस्थान एक Dean University का status अभी हाल नहीं पाया है। हम लोग का प्रियास ये है कि हम लोग के research में भी अपना नाम पैदा करें। पेशन के इलाज में नाम पैदा करें। इस सहस्थान का लक्षेल कि यहां पे मरीजों के अच्छी सेवा हो। यहां के अच्छे डॉक्टर्स को नियूस करें। और जब हम लोग और पॉर्सेज बैसे नर्सिंग का और पैरामेडिकल कोर्सेज को लेंगे तो अच्छी नर्सेज और अच्छे पैरामेडिकल के परस्नल लेंगे। यह सब हमारे प्रदेश के जन्मानस की सेवा करेंगे और एक अच्छी सेवा करने के लिए योगी योध्या दो यहां पे तयार करेंगे। इस डक्ष के साथ हम भूमित करते हैं कि हमारे मरीजों का काभी खला होगा। तो आईए चिकित्सा छेत्र में अग्रडी भूमिका निभा रहे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयूर्विक्यांसन स्थान की निव को और भी मजबूत बनाने का संकल्प लेते हैं। करते हैं।